मैं आज देज के सामने पहली बार एक दिल्चस्प पत्थ्य आपके सामबे रखना ताथा। जब देज की एक प्रधान मंत्री बहनी इंदराजी नहीं रही तो उनकी जो मिलकत थी उनकी जो प्रापर्टी थी वो उनकी संतानों को मिलने थी। लेकिन पहले ऐसा कानून था कि उनको मिलने से पहले एक हिस्टा सरकाव ले लेती थी। कॉंग्रेस ने पहले ऐसा कानून बनाया था। सब चर्चा थी और व्यापक रुप से चर्चा थी कि जब इंदराजी नहीं रही और उनके बेटे राजिव गांधी जी को ये प्रापर्टी मिलने की थी लिकर के गई थी। तो अब सरकार कोई पैसा चला न जाए। प्रापर्टी को बचाना था। तो इन्हों ने क्या कर दिया। उस प्रापर्टी को बचाने के लिए अपनी माता इंदरा गांधी से मिले हुए पैसों को बचाने के लिए। उस समय के प्रधान मंत्री स्रिवान राजीव गांधी ने अपनी संपत्ती बचाने के लिए पहले जो इन्हेरिटन कानुन था उसको समाप्त किया और खुद के पैसे बचा लिए। खुद पर आई तो कानुन हेटा दिया और अब वहां मामला निपट गया साजबिर सत्ता पाने के लारत में ये लोग वही कानुन जादा कड़ाई से वापस लाना चाहते हैं बीना टैक्स के अपने परिवार की चार चार फिडियों की अपूत धन दौलत हासी करने के बाद अब ये लोग आप जैसे सामान्य मानवी की विरासर आपकी महनत की कवाई जो आपने अपने बच्चों के लिए बच्चत करके रखा है उस पर टैक्स लगा करके आदी संपत्ति लूटना चाहते हैं और इसलिए ही तो देश कह रहा है कांग्रेस की लूट जिन्दगी के साथ भी और जिन्दगी के बाद भी